दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला में प्रस्तुत है सामान्य विज्ञान यानी जनरल साइंस से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं। इस वीडियो में हम जीव विज्ञान के अंतर्गत परिसंचरण तंत्र से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है, निम्न उपकरणों में से किसको रक्तचाप यानी ब्लड प्रेशर नापने के लिए प्रयुक्त करते हैं? तो उत्तर है स्फिग्मोमैनोमीटर। दोस्तों आप जान लीजिए स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग रक्तचाप या ब्लड प्रेशर नापने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, किसी व्यक्ति का रक्तचाप 140 एम एम एच जी है तो इस उल्लेख में एच जी से तात्पर्य क्या है? हाइड्रोजन, मरकरी, हाइग्रोमीटर या हीलियोग्राफ? तो सही उत्तर मरकरी। दोस्तों मनुष्य का औसत रक्तचाप 120/80 होता है। जब कोई डॉक्टर हमारा रक्तचाप नापता है तो वह वायुमंडलीय दाब के सापेक्ष होता है। यदि किसी व्यक्ति का रक्तचाप 140 एम एम एच जी है तो इसमें एच जी का तात्पर्य रासायनिक तत्व मरकरी यानी पारा से है। अगला प्रश्न है, जब एक व्यक्ति वृद्ध होते जाता है तो सामान्यतया उसका रक्त का दाब, ऑप्शन है घट जाता है, बढ़ जाता है, उतना ही रहता है या बदलता रहता है। तो सही उत्तर है जब एक व्यक्ति वृद्ध होते जाता है तो सामान्यतः उसका रक्तचाप जो है बढ़ जाता है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। दोस्तों आप जान लीजिए कि उम्र बढ़ने के साथ साथ मानव में ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। सामान्य रक्तदाब 120/80 होता है, किंतु इससे अधिक होने पर रक्तचाप या हाई ब्लड प्रेशर, जबकि 120/80 से कम होने पर निम्न रक्तदाब हो जाता है और रक्तदाब को स्फिग्मोमैनोमीटर नामक यंत्र से मापते हैं। अगला प्रश्न है, नीचे चार व्यक्तियों के रक्तदाब का मान दिया गया है, तो इसमें आपको बताना है किसका रक्तदाब सामान्य है। 90-60, अ, श्रीमती एक्स का, श्री एक्स का 160 120, श्री वाई का 120 80 और श्रीमती वाई का 140 100। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? श्री वाई का जो रक्तचाप है 120 80, ये सामान्य है। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। दोस्तों वाई का रक्तचाप जो है ये सामान्य है क्योंकि एक स्वस्थ वयस्क मानव का रक्तदाब लगभग 120 80 होता है, जिसमें सिस्टोलिक 120 एम एम एच जी जबकि डाय डायस्टोलिक प्रेशर एक सौ, डायस्टोलिक प्रेशर जो है 80 मिलीमीटर एच जी होता है। श्रीमती एक्स का रक्तचाप सामान्य से कम है, जबकि श्री एक्स और श्रीमती वाई का रक्तचाप सामान्य से अधिक है।
अगला प्रश्न है, हमारे शरीर में रक्त का दाब होता है कितना? वायुमंडलीय दाब से कम, वायुमंडलीय दाब से अधिक, वायुमंडलीय दाब के बराबर या उपर्युक्त में से कोई नहीं? तो सही उत्तर है वायुमंडलीय दाब से अधिक। दोस्तों, जब कोई डॉक्टर हमारा रक्तदाब नापता है तो वो वायुमंडलीय दाब के सापेक्ष होता है। उदाहरण के लिए यदि डॉक्टर द्वारा नापा गया रक्तचाप 120 mmHg है तो इसका तात्पर्य है यह दाब वायुमंडलीय दाब से 120 mmHg अधिक है। रक्तचाप का मानक मापन वायुमंडलीय दाब के सापेक्ष होता है, जबकि वायुमंडलीय दाब निर्वात के सापेक्ष मापा जाता है। तो निर्वात के सापेक्ष रक्तचाप जो है वो 760 प्लस 120 यानी 880 mmHg होगा निरपेक्ष रूप में। अगला प्रश्न है, रक्त समूहों की खोज की थी किसने? तो सही उत्तर कार्ल लैंड स्टीनर ने, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों, सन 1900 ईस्वी में कार्ल लैंड स्टीनर ने चार रक्त समूहों की खोज की। बाद में सी रीसस बंदर में एक अलग फैक्टर ढूंढा गया जिसे आर एच फैक्टर का नाम दिया गया। अगला प्रश्न है, आर एच कारक का नाम संबंधित है एक प्रकार के कपि से, मानव से, बंदर से या चूहा से? तो सही उत्तर है आर एच फैक्टर एक प्रकार के बंदर से संबंधित है। अगला प्रश्न है, निम्न रक्त वर्ग सार्वत्रिक दाता या यूनिवर्सल डोनर होता है कौन सा? तो सही उत्तर है ब्लड ग्रुप ओ जो होता है ये यूनिवर्सल डोनर होता है, क्योंकि इसमें कोई एंटीजन नहीं होता है, इसलिए इसका रुधिर सभी वर्ग के व्यक्तियों को चढ़ाया जा सकता है। दूसरी ओर इस वर्ग के प्लाज्मा में दोनों प्रतिरक्षियों की उपस्थिति के कारण किसी भी अन्य वर्ग के व्यक्ति का रुधिर इस वर्ग के व्यक्तियों को नहीं चढ़ा सकते। रक्त वर्ग ए बी सर्वग्राही होता है। अगला प्रश्न है, मानव रक्ताधान के लिए कौन सा रक्त समूह सार्वत्रिक दाता या यूनिवर्सल डोनर होता है? तो सही उत्तर ओ ग्रुप। अगला प्रश्न है, किस रक्त वाला व्यक्ति सार्वत्रिक दाता होता है? तो आप जान लीजिए ओ ग्रुप वाला व्यक्ति, ओ ब्लड ग्रुप वाला, ये सार्वत्रिक दाता होता है। अगला प्रश्न कथन और कारण से संबंधित है। देखिए, कथन है कि ए बी रक्त समूह के लोग सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता होते हैं, बिल्कुल सही है। कारण है कि रक्त समूह ए बी की लाल रक्त कोशिका में कोई एंटीजन नहीं होता है, इसलिए अन्य रक्त समूह के साथ समूहन नहीं होता है। तो ये आपका गलत है। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है, ए सही लेकिन आर गलत है। कैसे? तो आप जान लीजिए ए बी रक्त समूह के लोग सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता होते हैं क्योंकि इसमें एंटीजन ए और बी दोनों होते हैं और कोई एंटीबॉडी नहीं होता है, जिसके कारण एग्लूटिनेशन नहीं होता है। अतः ए बी रक्त वर्ग वाले व्यक्तियों को किसी भी रक्त वर्ग का रक्त दिया जा सकता है।
अगला प्रश्न है, सार्वभौमिक स्वीकार्य रक्त समूह है कौन सा? देखिए, सार्वभौमिक स्वीकार्य रक्त समूह ए, बी, ए बी या ओ, तो सही उत्तर जो है ऑप्शन सी ए बी वर्ग, ये सार्वभौमिक स्वीकार्य हो जाएगा। सभी का रक्त इनको लगाया जा सकता है। वर्ग ए बी रक्त वाला व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति का रक्त ले सकता है जिसका वर्ग जो है, ऑप्शन देखिए ए बी, ए बी या कोई भी वर्ग, तो ए बी ग्रुप वाला व्यक्ति किसी भी व्यक्ति का रक्त ले सकता है, चाहे वो किसी भी वर्ग का हो। अगला प्रश्न है, ए बी रक्त वाले व्यक्ति में कभी-कभी सार्विक रक्त आदाता कहा जाता है, क्यों? क्योंकि उसके रक्त में एंटीबॉडी का अभाव होता है, ये इसलिए सभी वर्गों के रक्त को ले सकता है। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति जिसका रक्त समूह ए है, सड़क दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल हो जाता है और चिकित्सक रक्तदान की सलाह देते हैं। उसके संबंधियों को रक्तदान के लिए कहा जाता है जिनके रक्त समूह इस प्रकार हैं: पत्नी का ओ, भाई का ए बी, पुत्र का ए और पुत्री का ओ। तो इनमें से कौन-कौन से संबंधी उस घायल व्यक्ति को रक्तदान कर सकते हैं? तो सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? देखिए, इसमें ए ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति है तो सही उत्तर आपका हो जाएगा, देखिए पत्नी, इसके अलावा पुत्र और पुत्री, एक तीन चार, एक तीन चार, ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, एक व्यक्ति जिसका रक्त समूह ए है वो रक्त समूह ए या रक्त समूह ए बी वाले व्यक्ति को रक्तदान कर सकता है। इसी प्रकार ए रक्त समूह वाला व्यक्ति रक्त समूह ए या रक्त समूह ओ के व्यक्ति से रक्त प्राप्त कर सकता है। अगला प्रश्न है, एक मनुष्य दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसे रक्ताधान की आवश्यकता होती है, किंतु उसके रक्त समूह का परीक्षण करने का समय नहीं है, कौन सा रक्त समूह उसे दिया जा सकता है? तो सही उत्तर ओ निगेटिव। दोस्तों, आप जान लीजिए कि 1900 में कार्ल लैंडस्टीनर ने चार रक्त समूहों की खोज की। बाद में रीसस बंदर में एक अलग फैक्टर ढूंढा गया जिसे आर एच फैक्टर नाम दिया गया। जहां रक्त समूह ए में एंटीजन ए पाया जाता है, वहीं रक्त समूह बी में बी एंटीजन होता है, जबकि ए बी समूह में ए और बी एंटीजन दोनों और ओ में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता है। किसी खास रक्त समूह के रक्त को जब विपरीत रक्त समूह से मिलाया जाता है तो रक्त थक्के के रूप में जमने लगता है, जिसे ब्लड क्लॉटिंग कहते हैं। चूँकि ओ माइनस समूह के रक्त में न तो कोई एंटीजन उपस्थित होता है, न ही आर एच फैक्टर, इसलिए इस रक्त समूह का रक्त किसी भी व्यक्ति को देने पर कोई स्कंदन नहीं होता है। अगला प्रश्न है, अज्ञात रुधिर वर्ग का एक व्यक्ति गंभीर रूप से दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसे तुरंत रक्त आधान की आवश्यकता पड़ती है। अस्पताल में आसानी से उपलब्ध निम्नलिखित रुधिर वर्गों में से किस एक का रक्त आधान के लिए उपयोग सुरक्षित होगा? तो सही उत्तर है ओ आर एच माइनस। दोस्तों, आप जान लीजिए कि ओ आर एच माइनस जो है वर्ग ग्रुप जो है ब्लड का, ये किसी भी व्यक्ति को दिया जा सकता है।
अगला प्रश्न है, एक विवाहित दंपत्ति ने एक बालक को गोद लिया, इसके कुछ वर्ष उपरांत उन्हें जुड़वा पुत्र पैदा हुए। दंपत्ति में एक का वर्ग ए बी पॉजिटिव है, दूसरे का ओ निगेटिव है। तीनों पुत्रों में से एक का रक्त वर्ग ए पॉजिटिव, दूसरे का बी पॉजिटिव और तीसरे का ओ पॉजिटिव है। गोद लिए गए पुत्र का रक्त वर्ग कौन सा है? ऑप्शन है O positive, A positive, B positive या उपलब्ध जानकारी के आधार पर कहा नहीं जा सकता है। तो गोद लिए व्यक्ति का, बालक का जो ब्लड ग्रुप है ओ पॉजिटिव होगा। दोस्तों आप जान लीजिए दंपत्ति में एक का वर्ग ए बी पॉजिटिव और दूसरे का ओ निगेटिव होने पर उनके जुड़वा पुत्रों के रक्त वर्ग ए पॉजिटिव या बी पॉजिटिव होंगे, तो तीसरे यानी गोद लिए गए पुत्र का रक्त वर्ग ओ पॉजिटिव होगा। अगला प्रश्न है, यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए है और माता का ओ है तो बताइए उनके पुत्रों का निम्नलिखित में से कौन सा रक्त वर्ग हो सकता है? B, A B, O, B A B या ओ? तो सही उत्तर ओ वर्ग। दोस्तों आप जान लीजिए यदि पेरेंट में से पिता का रक्त वर्ग ए है, माता का रक्त वर्ग ओ है, तो उनके पुत्र का रक्त वर्ग ओ अथवा ए होगा। बर्नस्टीन ने 1924 में पता लगाया कि ए बी ओ रुधिर वर्ग मनुष्य का एक आनुवांशिक लक्षण होता है, इसलिए ये संतानों में मेंडल के नियमों के अनुसार जनक से प्राप्त जीन्स के आधार पर ही विकसित होता है। अगला प्रश्न है, आधान या ट्रांसफ्यूजन में रक्त न केवल रक्त के प्रकार में बल्कि किस प्रकार में भी संगत होना चाहिए? ऑप्शन है आर एच फैक्टर, सफ़ेद कोशिकाओं की संख्या, लाल कोशिकाओं की संख्या और दाता और प्राप्तकर्ता के वंश। तो सही उत्तर आर एच फैक्टर। दोस्तों आप जान लीजिए रक्त आधान या ब्लड ट्रांसफ्यूजन में रक्त के प्रकार के साथ आर एच कारक का भी संगत होना आवश्यक है। आर एच कारक की खोज लैंडस्टीनर और वीनर ने दोस्तों रीसस बंदर के रक्त में की थी। अगला प्रश्न है, माता गर्भस्थ शिशु आर एच प्रकार विसंगत की समस्या उत्पन्न हो सकती है यदि माता क्या है और उसका गर्भस्थ शिशु कौन सा है? तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा आपका यदि माता आर एच हीन और उसका गर्भस्थ शिशु आर एच सहित है तो उसमें आर एच रक्त प्रकार की विसंगति उत्पन्न हो जा हो सकती है। आर एच तत्व का लक्षण भी आनुवांशिक होता है। इसकी वंशानुगत मेंडेलियन नियमों के अनुसार दो एलीली जीन्स यानी कैपिटल आर और स्मॉल are द्वारा होती है। इसमें जीन आर एच प्लस लक्षण जीन आर एच माइनस लक्षण पर प्रबल होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गर्भस्थ माता के शिशु जो आर एच रक्त प्रकार की विसंगति एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटेलिस की समस्या उत्पन्न हो सकती है यदि माता आर एच हीन और उसका गर्भस्थ शिशु आर एच सहित हो तो।
अगला प्रश्न है, किसी सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच स्तर कितना होता है? तो उत्तर है 7.35 से 7.45। दोस्तों, रक्त का सामान्य पीएच मान 7.35 से 7.45 के मध्य यानी 7.4 होता है। एडिसोसिस और एल्कालोसिस से पीड़ित रोगियों का पीएच स्तर इस सीमा से बाहर होता है। अगला प्रश्न है, रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो सही उत्तर है, रक्त का पीएच मान 7.4 होता है और ये प्रकृति में क्षारीय होता है। अगला प्रश्न, मनुष्य के शरीर का रक्त का पीएच मान कितना होता है? तो याद रखिए 7.4 होता है मनुष्य के रक्त का पीएच मान। अगला प्रश्न है, एंटीजन वह पदार्थ होता है जो क्या करता है? तो सही उत्तर है, एंटीजन वह पदार्थ होता है जो एंटीबॉडी के निर्माण को उद्दीप्त करता है। ऑप्शन डी सही उत्तर है। दोस्तों, एंटीजन्स वे पदार्थ हैं जो एंटीबॉडी के निर्माण को उद्दीप्त करते हैं और प्रतिरक्षा तंत्र को परिवर्तित करते हैं। प्रतिजन दो प्रकार के होते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन के रूप में ए और बी, तथा एंटीबॉडी भी दो प्रकार के होते हैं, ए रोधी और बी रोधी, किंतु ये विशुद्ध प्रोटीन के रूप में होते हैं। अगला प्रश्न है, प्रतिजन या एंटीजन ऐसा पदार्थ है जो करता है? तो सही उत्तर है, प्रतिरक्षा तंत्र को प्रवर्तित करता है। दोस्तों, एंटीजन जो है शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र यानी एंटीबॉडी के निर्माण को जो है प्रवर्तित करता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से एंटीजन की मूल विशेषता क्या है? तो वे प्रतिरक्षियों के निर्माण को प्रेरित करते हैं, ये एंटीजन की मूल विशेषता है। अगला प्रश्न है, शरीर में कौन सा संक्रमण हमारी, कौन सा संक्रमण से हमारी रक्षा करता है? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, रक्त प्लाज्मा या हीमोग्लोबिन? तो सही उत्तर डब्ल्यूबीसी यानी श्वेत रक्त कणिकाएं। दोस्तों, आप जान लीजिए कि श्वेत रक्त कणिकाएं विशेष रुधिर कणिकाएं होती हैं जो कि शरीर के किसी रोग से संक्रमित होने पर उस विशेष संक्रमित स्थल पर पहुंचकर हानिकारक जीवाणुओं, विषाणुओं, कवकों इत्यादि का भक्षण करके शरीर को संक्रमण से सुरक्षा देती हैं। इसके अलावा ये शरीर के प्रतिरक्षण, एलर्जी, अतिसंवेदनशीलता की स्थिति में भी महत्वपूर्ण कार्य करती हैं। अगला प्रश्न है, सफ़ेद रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य क्या है? तो सही उत्तर है रोग प्रतिरोधक क्षमता धारण करना। अगला प्रश्न है, रुधिर के प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? ऑप्शन है मोनोसाइट, लिम्फोसाइट, इओसिनोफिल या न्यूट्रोफिल। तो सही उत्तर लिम्फोसाइट द्वारा। दोस्तों, रुधिर के प्लाज्मा में लिम्फोसाइट के द्वारा एंटीबॉडी या प्रतिरक्षी प्रोटीन निर्मित होती है जो कि विष पदार्थों को निष्क्रिय करती है। लिम्फोसाइट सबसे छोटे श्वेत रुधिराणु किंतु संख्या में अधिक होते हैं, यानी कुल डब्ल्यूबीसी का 20 से 30 प्रतिशत होते हैं। इनका केंद्रक बड़ा और गोल या एक और कुछ चिपटा सा होता है। लिम्फोसाइट गश्ती सेना की भांति समस्त शरीर में घूमती रहती है और सुरक्षा तंत्र के सारे भागों के बीच सामंजस्य स्थापित करती है।
अगला प्रश्न है, प्रतिरक्षा या असंक्राम्यता का सर्वाधिक संबंध किससे है? तो सही उत्तर लिम्फोसाइट से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक कथन मानव शरीर में बी कोशिकाओं और टी कोशिकाओं की भूमिका का सर्वोत्तम वर्णन है? ऑप्शन है, वे शरीर को पर्यावरणीय एलर्जनों से संरक्षित करती हैं, वे शरीर के दर्द और सूजन का अपशमन करती हैं, वे शरीर में प्रतिरोध प्रतिरक्षा निरोधकों की तरह कार्य करती हैं, या वे शरीर को रोग जनकों के द्वारा होने वाले रोगों से बचाती हैं। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। दोस्तों, प्राथमिक और द्वितीयक प्रतिरक्षा अनुक्रियाएं मानव शरीर के रक्त में मौजूद दो विशेष प्रकार की लिम्फोसाइट या लसिकाओं द्वारा होती हैं। ये हैं बी लसिकाणु या बी कोशिकाएं तथा टी लसिकाणु या टी कोशिकाएं। उल्लेखनीय है कि रोगजनकों की अनुक्रिया में बी कोशिकाएं मानव रक्त में प्रोटीन की एक श्रृंखला उत्पन्न करती हैं ताकि वे रोगजनक से लड़ सकें। ये प्रोटीन एंटीबॉडीज कहलाती हैं और टी कोशिकाएं स्वयं तो एंटीबॉडीज का स्रवण नहीं करती, किंतु प्रोटीन उत्पन्न करने में बी कोशिकाओं की सहायता करती हैं। ये प्रतिरक्षी प्रणाली के महत्वपूर्ण भाग हैं जो शरीर को रोगजनकों के द्वारा होने वाले रोगों से बचाती हैं। अगला प्रश्न है, मानव रक्त की श्यानता या गाढ़ेपन का प्रमुख कारण क्या है? तो उत्तर है रक्त में प्रोटीन की उपस्थिति। दोस्तों, मानव रक्त की श्यानता मुख्यतः प्लाज्मा में प्रोटीन हीमाटोक्रिट यानी रक्त में लाल रुधिर कणिकाओं का आयतन प्रतिशत आदि पर निर्भर करती है। रक्त में श्वेत रुधिर कणिकाओं और प्लेटलेट्स की उपस्थिति का उसकी श्यानता पर कोई खास प्रभाव नहीं पड़ता है। अगला प्रश्न है, मानव के श्वेत रक्त कणों का व्यास होता है कितना? तो दशमलव शून्य शून्य सात एम एम, दशमलव सात एम एम, दशमलव शून्य सात एम एम या दशमलव शून्य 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 सात एम एम। तो सही उत्तर है दशमलव शून्य शून्य सात एम एम, ऑप्शन वन आपका सही उत्तर है। दोस्तों, श्वेत रक्त कणिकाएं प्राय मनुष्यों में पाए जाते हैं। इनकी संख्या लाल रक्त कणों से कम होती है। ये दो प्रकार के होते हैं, कणिकामय तथा कणिका विहीन। श्वेत रक्त कण हमारे शरीर का प्रतिरक्षा तंत्र बनाते हैं और लिम्फोसाइट एक प्रकार की श्वेत रक्त कणिकाएं होती हैं जिनका व्यास लगभग सात माइक्रोमीटर या दशमलव शून्य शून्य सात मिलीमीटर होता है। अगला प्रश्न है, रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की अत्यधिक मात्रा की उपस्थिति को रोग विज्ञान की भाषा में क्या कहते हैं? ऑप्शन है एनोक्सिया, ल्यूकेमिया, एनीमिया या सेप्टिमिसिया। तो सही उत्तर ल्यूकीमिया। ल्यूकीमिया को रक्त कैंसर कहते हैं, जिसमें रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या आवश्यकता से अधिक बढ़ जाती है।
अगला प्रश्न है, लाल रक्त कणिकाएं मुख्यतया बनती हैं कहाँ पर? यकृत में, गुर्दे में, हृदय में या फिर अस्थिमज्जा में? तो सही उत्तर है लाल रक्त कणिकाएं अस्थिमज्जा में बनती हैं। आप जान लीजिए लाल रक्त कणिकाएं श्वसन अंगों से ऑक्सीजन लेकर सारे शरीर में पहुंचाने का कार्य करती हैं। लाल रक्त कणिकाएं अस्थिमज्जा यानी बोन मैरो में विकसित होती हैं और मनुष्य के शरीर में लगभग 120 दिनों तक प्रसारित होती हैं। तिल्ली या प्लीहा पुराने रक्त कणिकाओं को नष्ट करने का कार्य करता है। अगला प्रश्न है, डब्ल्यूबीसी का बनना और आरबीसी का विनाश होता है कहाँ पर? तो सही उत्तर है दोस्तों डब्ल्यूबीसी का बनना और आरबीसी का विनाश प्लीहा में होता है। शरीर में लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल 120 दिनों का होता है। ये कई बार परीक्षाओं में पूछा भी गया है। इसके बाद प्लीहा में इनका विनाश होता है। लिम्फोसाइट और न्यूट्रोफिल्स कणिका विहीन श्वेत रुधिराणुओं के दो प्रकार होते हैं। लिम्फोसाइट का निर्माण प्लीहा, लसिका और थाइमस ग्रंथि में होता है। न्यूट्रोफिल्स का निर्माण अस्थिमज्जा में होता है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती हैं? तो सही उत्तर है तिल्ली में। दोस्तों लसिका कोशिकाएं जो हैं या लिम्फोसाइट सेल एक प्रकार की श्वेत रक्त कणिकाएं हैं जिनका निर्माण लसिका ग्रंथियों, तिल्ली, थाइमस ग्रंथि और अस्थिमज्जा द्वारा किया जाता है। लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट लसिका कोशिकाओं के दो प्रमुख प्रकार हैं। अगला प्रश्न है, मनुष्य के शरीर के किस अंग में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है? आपको बताना है। तो सही उत्तर प्लीहा या तिल्ली में। तो आप जान लीजिए मनुष्य के शरीर के तिल्ली या प्लीहा में दोस्तों आप जान लीजिए कि हाँ, लिम्फोसाइट का निर्माण होता है। अस्थिमज्जा आदि में जो है कई कई उसमें होता है। देखिए यहाँ पर तिल्ली भी हो जाएगा, अस्थिमज्जा, तो यहाँ पर सही उत्तर ऑप्शन ई हो जाएगा। बिहार पीसीएस में पूछा गया है, मनुष्य के शरीर में तिल्ली या प्लीहा यानी स्प्लीन, थाइमस ग्रंथि, अस्थिमज्जा आदि में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है। लिम्फोसाइट एक प्रकार की श्वेत रक्त कणिकाएं होती हैं जो गश्ती सेना की तरह शरीर में घूमती रहती हैं और सुरक्षा तंत्र के सारे भागों के बीच सामंजस्य स्थापित करती हैं। अगला प्रश्न है, हृदय को रक्त का संभरण करने वाली धमनियां कहलाती हैं क्या? तो सही उत्तर है हृदय धमनियां। दोस्तों हार्ट को रक्त का संभरण करने वाली धमनियां हृदय धमनियां यानी कोरोनरी आर्टरीज कहलाती हैं, जो कि शुद्ध रुधिर को स्वयं हृदय की दीवार तक पहुंचाने का कार्य करती हैं। स्तनियों का हृदय चार कोष्ठकों में बटा होता है, जिसमें दो अलिंद और दो निलय पाए जाते हैं, जबकि फुफ्फुस धमनियां हृदय से फेफड़ों तक रक्त पहुंचाती हैं।
अगला प्रश्न है, किस शारीरिक प्रक्रम से थ्राम्बिन का संबंध है? तो सही उत्तर है रक्त जमाव से। दोस्तों, रक्त का थक्का या ब्लड क्लाटिंग बनने की प्रक्रिया एक जटिल रासायनिक क्रिया होती है जिसे तीन चरणों में बांटा गया है। इसके अंतिम चरण में थ्राम्बिन एक एंजाइम की भांति कार्य करके प्लाज्मा की घुलनशील फाइब्रिनोजन प्रोटीन के फाइब्रिन नामक अघुलनशील प्रोटीन अणुओं में संश्लेषण को प्रेषित, प्रेरित करता है। रुधिर स्कंदन की क्रियाविधि का स्पष्ट विवरण हावेल ने दिया था। अगला प्रश्न है, रक्त का थक्का बनने में फाइब्रिनोजिन के को फाइब्रिन में परिवर्तन में भाग लेने वाला एंजाइम कौन सा है? तो ये है थ्राम्बिन। और प्लाज्मा में जल का प्रतिशत कितना होता है? तो आप जान लीजिए प्लाज्मा में जल बहुत अधिक मात्रा में नब्बे प्रतिशत तक होता है। दोस्तों, रक्त प्लाज्मा रक्त का पीले रंग का तरल घटक है जिसमें संपूर्ण रक्त की रक्त कोशिकाएं सामान्य रूप से निलंबित रहती हैं। प्लाज्मा कुल रक्त की मात्रा का लगभग पचपन प्रतिशत तक होता है और प्लाज्मा में लगभग इक्यानवे बानवे प्रतिशत अंश जल का होता है। शेष आठ से नौ प्रतिशत भाग में विभिन्न प्रकार के कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ होते हैं। अगला प्रश्न है, किसी सामान्य व्यक्ति के रक्त के संदर्भ में कौन सा कथन सही है, आपको बताना है। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण, किसी सामान्य व्यक्ति के रक्त के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन है, धमनियों की तुलना में शिराओं की संख्या कम होती है और उनमें हर समय शरीर के रक्त की मात्रा कम होती है। रक्त की कुल मात्रा का लगभग सत्तर प्रतिशत रक्त कोशिकाओं के रूप में होता है। तीसरा है कि श्वेत रुधिर कणिकाएं केवल लसिका पर्व की बनी होती हैं, गलत है। और रक्त में डब्ल्यूबीसी की तुलना में बिंबाणु अधिक होते हैं। ऑप्शन डी आपका सही उत्तर है। आप जान लीजिए कि श्वेत रुधिर कणिकाओं में जो है ल्यूकोसाइट्स की तुलना में बिंबाणु या रुधिर प्लेटलेट्स की संख्या अधिक होती है, जबकि इनकी संख्या आरबीसी की अपेक्षा कम होती है। लाल रुधिराणु की औसत संख्या पुरुषों में चौवन लाख प्रति क्यूबिक मीटर रक्त या स्त्रियों में अड़तालीस लाख प्रति क्यूबिक मिलीमीटर रक्त। श्वेत रुधिर कणिकाएँ चार हज़ार से ग्यारह हज़ार प्रति क्यूबिक मीटर रक्त, जबकि रुधिर प्लेटलेट्स की संख्या जो है डेढ़ लाख से चार दशमलव पाँच लाख प्रति क्यूबिक मिलीमीटर रक्त होती है। अगला प्रश्न और इस वीडियो में देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, कथन कारण से संबंधित है। कथन है कि कटे हुए स्थानों से रक्त प्रवाह रोकने के लिए फिटकरी का उपयोग किया जाता है, बिल्कुल सही है। कारण है कि रक्त एक कोलाइडी निकाय है जिसमें ऋणावेशित कोलाइडी कण होते हैं। फिटकरी के एल्यूमिनियम आयनों की स्कंदन शक्ति अधिक होती है, इसलिए रक्त स्कंदित हो जाता है। तो ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है।
अगला प्रश्न है, किस देश के वैज्ञानिकों ने एक ऐसा कृत्रिम रक्त बनाया है जो प्लास्टिक रक्त की किस्म है, जिसे किसी मरीज को किसी किस किस्म का विचार किए बिना दिया जा सकता है? तो ऑप्शन है यूएसए, ब्रिटेन, चीन या नॉर्वे। तो सही उत्तर है ब्रिटेन। ब्रिटेन के शेफील्ड विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने कृत्रिम प्लास्टिक रक्त तैयार किया है, जिसे आपात स्थिति में खून के विकल्प के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। ये कृत्रिम रक्त हल्का है और इसे ठंडी जगह में भी रखने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही ये लंबे समय तक खराब नहीं होता है। इस रक्त को प्लास्टिक कणिकाओं से तैयार किया गया है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो घटना चक्र सामान्य अध्ययन पूर्वावलोकन श्रृंखला के अंतर्गत परिसंचरण तंत्र से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।